नमस्कार, आंसर राइटिंग गाइडेंस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज के इस एपिसोड में राज व्यवस्था खंड से एक प्रश्न लिया है। पहले प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, पुनर्गठित होने वाले किसी राज्य की सहमति के बिना नए राज्य का निर्माण भारत के परिसंघीय अभिलक्षणों का अपरदन है, आलोचनात्मक व्याख्या करिए। इस प्रश्न में सामान्य रूप से ये पूछा गया है कि किसी राज्य की सहमति के बिना किसी राज्य के नाम में परिवर्तन, सीमा में परिवर्तन, क्षेत्र में परिवर्तन करने से क्या भारत के जो संघीय लक्षण हैं उनमें कोई कमी आती है या नहीं, ये स्पष्ट करना है। इस प्रश्न को इवेल्युएट करने से पहले समझ लेते हैं कि संघीय या परिसंघीय व्यवस्था होती क्या है। संघीय व्यवस्था में केंद्र और राज्य के बीच स्पष्ट रूप से शक्तियों और कार्यों का विभाजन होता है और केंद्र और राज्य अपने अपने क्षेत्र में स्वतंत्रता पूर्वक कार्य करते हैं। ये होती है संघीय व्यवस्था। भारत की संघीय व्यवस्था के बारे में अगर बात करें तो भारत में संघ राज्यों के बीच सहमति का परिणाम नहीं है। राज्यों के बीच आपसी सहमति के परिणाम स्वरूप भारत संघ का निर्माण नहीं हुआ है। एक बात ये। दूसरी बात यह है कि भारत संघ से राज्यों को अलग होने का अधिकार नहीं है। और तीसरी बात यह है कि हमारे संविधान में स्पष्ट रूप से संसद को किसी भी राज्य के क्षेत्र में, सीमा में, नाम में परिवर्तन करने का अधिकार दिया गया है और संसद राज्यों की सहमति के बिना किसी राज्य के क्षेत्र में, सीमा, नाम में परिवर्तन कर सकती है। ये भारत के संविधान में लिखा हुआ है। तो इस प्रश्न का अगर उत्तर देना हो तो इसमें स्पष्ट रूप से लिखा जा सकता है कि राज्यों की सहमति के बिना किसी राज्य के क्षेत्र में, सीमा में, नाम में परिवर्तन करने या किसी राज्य को पुनर्गठित करने से भारत के परिसंघीय लक्षणों में कोई कमी नहीं आती, कोई अपरदन नहीं होता है। अब देख लेते हैं इस बच्चे ने क्या लिखा है। एक बात और स्पष्ट करना चाहता हूं कि वर्ड लिमिट यहां पर स्पेसिफाई नहीं की गई है, मैं लिख दे रहा हूं 150 वर्ड्स और 10 मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत संसद किसी राज्य की सीमा रेखा, क्षेत्र, नाम में परिवर्तन एवं नवीन राज्य का निर्माण कर सकती है। ये बात सही है, मैं आप लोगों को दिखाता हूं। ये अनुच्छेद तीन है। ये कहता है कि नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन। आगे लिखा है, संसद विधि द्वारा किसी राज्य में से उसका राज्य क्षेत्र अलग करके अथवा दो या अधिक राज्यों को या राज्यों के भागों को मिलाकर अथवा किसी राज्य क्षेत्र को किसी राज्य के भाग के साथ मिलाकर नए राज्य का निर्माण कर सकेगी। उसके साथ लिखा है, किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ा सकेगी, घटा सकेगी, किसी राज्य की सीमाओं में परिवर्तन कर सकेगी, किसी राज्य के नाम में भी परिवर्तन कर सकेगी। इसी अनुच्छेद तीन की जब व्याख्या पढ़ेंगे तो इसमें केवल दो शर्तें लागू होती हैं कि ऐसा कोई प्रस्ताव संसद में राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के द्वारा ही प्रस्तुत किया जाएगा और राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से भी पहले जो प्रभावित होने वाला राज्य है या जो संबंधित राज्य है उसके विधानमंडल की राय ली जाएगी, लेकिन राष्ट्रपति उस विधानमंडल की राय मानने को बाध्य नहीं है। अर्थात ये संसद पर निर्भर करता है पूरी तरह से कि संसद किसी राज्य को पुनर्गठित कर सकती है, राज्य के क्षेत्र को बढ़ा सकती है, घटा सकती है, सीमा या नाम में परिवर्तन कर सकती है। यही बात लिखनी है। और इसी बात से ये भी सिद्ध होता है कि किसी राज्य को पुनर्गठित करने से भारत के संघीय लक्षणों में कोई कमी नहीं आती है। तो ये जो पहली बात लिखी है भूमिका में, ये बिल्कुल सही है और भूमिका इसी तरह से लिखी जानी चाहिए थी, कम शब्दों में स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से ठोस बात लिख दी गई है, कंक्रीट। आगे देखते हैं क्या लिखा है। यह परिसंघीय अभिलक्षणों का अपरदन नहीं है क्योंकि भारत संघ राज्यों के आपसी सहमति का परिणाम नहीं है। बिल्कुल सही बात लिखी है। भारतीय परिसंघ से किसी राज्य को अलग होने का अधिकार नहीं है, ये बात भी सही है। और तीसरा पॉइंट लिखा है, संसद राज्य की बिना सहमति के नाम क्षेत्रफल में परिवर्तन कर सकती है, नाम क्षेत्रफल सीमा में परिवर्तन कर सकती है, ये बात भी सही है। इसे यहीं पर एक लाइन लिख देनी चाहिए थी, हालांकि उस संबंधित राज्य के विधानमंडल की राय ली जाती है लेकिन राष्ट्रपति उस राय को मानने के लिए बाध्य नहीं है। ये बात इसे लिख देनी चाहिए थी, स्पष्ट कर देनी चाहिए थी, तब बात और बेहतर तरीके से बनती। आगे इस बात इसने लिखा है निष्कर्ष में, अतः भारतीय संघ में स्पष्ट है कि भारत संघ विभाजित राज्यों का अविभाजित संघ है, ना कि अविभाजित राज्यों का विभाजित संघ। निष्कर्ष भी ठीक लिखा है। निष्कर्ष को भी इसी तरीके से लिखना चाहिए। कुछ लोग निष्कर्ष में क्या लिखते हैं कि जो ऊपर बातें लिखी होती हैं उन्हीं को समराइज कर देते हैं या एक दो लाइन हल्की फुल्की लिख के काम चला लेते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। निष्कर्ष में भी कोई कंक्रीट, कोई ठोस बात या ऑप्टिमिस्टिक निष्कर्ष होना चाहिए। तो यहाँ पर जो निष्कर्ष लिखा है ये भी अच्छा लिखा हुआ है। अब मार्क्स की बात देख लेते हैं।
और मैंने पहले ही बता दिया था कि ये टेन मार्क्स के लिए है, तो इसकी भूमिका के लिए मैं एक नंबर इसे दूंगा। मेन बॉडी में इसने लिखा है कि ये परिसंघीय अभिलक्षणों का अपरदन नहीं है और तीन पॉइंट से इसने जस्टिफाई भी किया है। बस इसने एक बात ये छोड़ दी है, वैसे तो ये आंसर कंप्लीट है, लेकिन एक बात ये अगर लिख देता कि संबंधित राज्य के विधानमंडल की राय ली जाती है, लेकिन राष्ट्रपति उस राज्य विधानमंडल की उस राय को मानने के लिए बाध्य नहीं है, तब बात और बेहतर होती है। मैं यहाँ पर इसे मेन बॉडी के लिए 2.5 मार्क्स और निष्कर्ष के लिए भी मैं इसे एक नंबर दूंगा। तो इस बच्चों को मिलते हैं 4.5 और इसने बहुत अच्छा प्रयास किया है। और अभी तक जो मैं कॉपियां चेक कर रहा हूं इस ऑनलाइन प्रोग्राम में, उनमें बहुत अच्छी कॉपियों में से एक कॉपी ये भी है। स्पेलिंग की भी एरर्स कम है, वाक्य संरचना में भी कोई दिक्कत नहीं है और आर्टिकुलेशन की भी एरर नहीं है, और जो बातें लिखी हैं कम शब्दों में ठोस बातें लिखी हैं, कंक्रीट बातें लिखी हैं। इसी तरीके से उत्तर को लिखा जाना चाहिए था और इस बच्चे ने बहुत अच्छा प्रयास किया है। इस एपिसोड के बाद अब हम लोग अगले एपिसोड में मिलेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।